Hello everyone, welcome back to my channel Srishti Creative Idea's hair and beauty tips. आज के वीडियो में मैं आपको अपने बाल दिखा रही हूँ। जी हाँ, हमेशा ही अपने बाल मैं आपको दिखाती हूँ। आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको स्किन से जुड़े हुए वीडियो चाहिए या हेयर से जुड़े हुए वीडियो चाहिए। तो आज की रेमेडी देखो, ये है कमाल की रेमेडी। आप देख सकते हो कितना डार्क कलर इसका आया है और ये डार्क कलर आया कैसे है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। देख सकते हो बिल्कुल ब्लैक कलर की Home Made dye बनकर तैयार है। बहुत ही कम टाइम में आप अपने बालों को आसानी से काला बना सकते हो। आप सबको पता है Market वाली जो डाई होती है उनका बहुत सारा बैड इफेक्ट होता है आपके बालों पर, आपके हेयर के स्किन पर, आपकी आंखों पर। अगर आप इससे बचना चाहते हो तो चलिए मैं आपको बताऊंगी कैसे आप आसानी से अपने बालों को काला कर सकते हो। तो लोहे के बर्तन में एक चम्मच मैंने लिया था आंवले का जूस। आंवले का जूस नहीं है तो फ्रेश आंवले का वाटर भी निकाल सकते हो आप। भृंगराज का पाउडर लिया है मैंने एक चम्मच के करीब। अब ये वाला जो डाल रही हूँ ये बहुत ही कमाल की चीज़ है, इसको तो आपको हमेशा ही यूज़ करना है। तो एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर लिया है आंवला पाउडर। फ्रेश आंवला हो या आंवले का पाउडर हो या आंवले का जूस हो, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। ड्राई आंवला हो उसका भी यूज़ कर सकते हो। कमेंट करना, मैं बता दूंगी ड्राई आंवला कैसे यूज़ कर सकते हैं। फ्रेश आंवला को आप बहुत अलग अलग तरीक़ों से उसको यूज़ कर सकते हो। रेमेडी चाहिए, रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर देना। तो पहले मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैंने दो तीन चम्मच करीब इसमें पानी डाला है ताकि एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए, क्योंकि सिर्फ एक चम्मच आंवला जूस से ये पेस्ट नहीं बनने वाला है। या तो आप पानी यूज़ करो मेरी तरह, या फिर आप इसमें आंवले का जूस ही यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। धीरे धीरे करके अच्छी तरीके से मिक्स करोगे तो आपको मिक्स करते करते ही पता चल जाएगा कि इसका कलर जो है वो आना स्टार्ट हो गया है धीरे धीरे करके। अगर आप इसको बनाकर चार पाँच घंटों के लिए रख दोगे तो बिल्कुल ब्लैक कलर का हो जाएगा ये। मैंने तो इसको सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर ही बनाया और फटाक से अपने हेयर पर अप्लाई कर लिया था। तो देखो दस से पंद्रह मिनट के बाद इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अगर आप चाहते हो कि बिल्कुल आपके हेयर ब्लैक कलर के हो जाएं तो आप इसे ओवरनाइट छोड़ना, रात को बनाकर रख दो, नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह इसको अप्लाई करो तो बिल्कुल एक भी बाल आपका वाइट दिखाई नहीं देगा, बिल्कुल जड़ों से काले बाल हो जाएंगे। अगर आप चाहते हो कि मेरे बाल लंबे भी हों, घने भी हों, तो उसके लिए रोज़ मेरी इसेंशियल ऑयल डालना, लेवेंडर इसेंशियल ऑयल डालना, दो दो चार चार ड्रॉप डाल लेना। सारी चीज़ों का लिंक डिस्क्रिप्शन में होता है, प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लिया करो। तो lavender essential oil, rosemary essential oil, इसे डालोगे तो आपके बाल बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, नए बाल उगना स्टार्ट हो जाएंगे और आपके बाल घने होंगे। सबकी मैंने दो चार ड्रॉप डाली है, अगर कोई फर्स्ट बार यूज़ कर रहा हो तो दो ही ड्रॉप डालना। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप देखोगे बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। अब मैं इसको अपने फिंगर की हेल्प से लगाऊंगी अपने हेयर पर। आप चाहो तो इसे ब्रश की हेल्प से लगा सकते हो, स्पून की हेल्प से लगा सकते हो। इस पैक को अगर आप चाहते हो कि तेज़ी से आपके बाल ब्लैक हो जाए, वाइट बिल्कुल गायब हो जाए, तो आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो बार यूज़ करोगे और जिस दिन आप अपने हेयर पर अप्लाई करोगे उस दिन आपको हेयर वॉश करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ रेमेडी से काम नहीं होता है, कुछ ऊपर से लगाना होता है, कुछ अंदर से खाना होता है और कुछ सीक्रेट रेमेडी यूज़ करनी होती है जिससे आपके बाल तेज़ी से काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर अपने ग्लव्स की हेल्प से इसको लगा रही हूँ। अगर आप चाहते हो कि ये मुझे लग नहीं रहा है, बहुत से लोग शायद इसको बनाकर यूज़ करेंगे तो कमेंट ज़रूर करेंगे, तो मैं बता देना चाहती हूँ पेशेंस रखा करो किसी भी चीज़ को यूज़ करते टाइम। ऐसा नहीं कि आपको एक बार ही रिजल्ट मिलेगा, धीरे धीरे करके आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट होगा। आप इसको कम से कम, कम से कम क्या हमेशा यूज़ करो अगर आप चाहते हो कि आपके बाल हमेशा काले बने रहे। तो लगाने के बाद मैं इसको रखूँगी थोड़ा लंबे टाइम के लिए, क्योंकि मुझे थोड़े से whitehair दिख रहे थे इस वजह से। तो मैं इसे रखूँगी लगभग डेढ़ से दो घंटे, उसके बाद मैं हेयर वॉश करूँगी नॉर्मल पानी से। अगर आप लग रहा है कि नहीं मैं तो इतनी टाइम के लिए नहीं रख सकता, तो आप 45 मिनट या 30 मिनट के बाद अपनी हेयर वॉश कर सकते हो और इसके बाद नेक्स्ट डे शैम्पू किया करो। हेयर को लंबा करने के लिए, काला करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपको ऑयलिंग भी करना है, हेयर स्पा भी करना है। घर में हेयर स्पा कैसे करते हैं कमेंट करना, मैं ज़रूर बताऊंगी। ऑयलिंग भी करना है, मसाज भी करना है, हेयर स्पा भी करना है, पैक भी लगाना है, सीरम भी लगाना है, टोनर भी लगाना है, सब कुछ करोगे तभी आपको कुछ इस तरह के हेयर मिलेंगे। तो मैं 40 प्लस की हो गई हूँ, अगर इस एज में मेरे हेयर ऐसे हैं तो अगर आप 30 के हो, 25 के हो, 30 प्लस हो, तो आपके बाल तो मुझसे बहुत अच्छे होंगे, लाख गुना अच्छे होंगे। तो रेमेडी पर यकीन करके उसको यूज़ करना स्टार्ट करो। यूज़ करने के बाद चैनल पर आकर अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करो। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।